आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके redmi या फिर Mi के फ़ोन में आपको नोटिफिकेशन प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि अगर आप किसी ऐप के नोटिफिकेशंस को बंद करना चाहते हैं या फिर किसी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशंस को ऑन करना चाहते हैं, तो कैसे आप Notification settings या फिर अपनी नोटिफिकेशन प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर लेना है और सेटिंग्स में आने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर अब आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा स्क्रॉल करने पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशंस एंड कंट्रोल सेंटर, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा ऐप नोटिफिकेशंस। यहाँ पर आप देख सकते हैं app notifications, notification shade, notification effect, तो आपको ऐप नोटिफिकेशंस पर क्लिक करना है। उसके बाद ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप जिस ऐप से आपको नोटिफिकेशन प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि जिस ऐप के आप नोटिफिकेशन ऑन करना चाहते हैं या फिर किसी ऐप के नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर हम जीमेल के नोटिफिकेशंस को बंद करना चाहते हैं तो हम जीमेल पर क्लिक करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करिए एप्लीकेशन जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो हम जीमेल पर एग्जांपल के लिए क्लिक करते हैं। और यहाँ पर अगर आपका ये बंद रहता है तो आपके इस ऐप के नोटिफिकेशन नहीं आएंगे। और अगर आप इसे ऑन करना चाहते हैं, यानी कि अगर आप किसी ऐप के नोटिफिकेशन को ऑन करना चाहते हैं, आपको इस ऐप के नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं, तो इस पर क्लिक करके आप ऑन कर सकते हैं। और नीचे आप चेक कर लीजिए आपके सारे ऑप्शन ऑन होने चाहिए। और मान लीजिए अगर आप किसी ऐप के नोटिफिकेशन बंद करना चाहते हैं तो क्लिक करके शो नोटिफिकेशंस को बंद कर दीजिए इस पर क्लिक करके, और इस ऐप के अब नोटिफिकेशन नहीं आएंगे। तो इस तरह से आप नोटिफिकेशन प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।